हेलो प्यारे बच्चों, तो यार इस बार जो है safe score क्या होने वाला है, जो भी आपका जेईई मेन का एग्जाम हो रहा है, इस बार थोड़ा आप मान सकते हो कि टफ एग्जाम होगा। टफ एग्जाम होगा तो एटलीस्ट जो है उतने ज़्यादा मार्क्स आना पॉसिबल नहीं है। हालांकि 100 मार्क्स लाने वाले भी बच्चे हैं, पूरे में से पूरे भी लाएंगे, फर्स्ट रैंक भी आएगा। लेकिन इतने साल जो पेपर होता था, मतलब इतनी ज़्यादा नेगेटिव मार्किंग, इस बार तो इंटीजर टाइप में इसमें भी नेगेटिव मार्किंग कर दी गई है। ओके, सो जो है बहुत सारे बच्चों की ये क्वारी थी कि भैया मैं जनरल कैटेगरी से हूँ और एटलीस्ट मेरे को कितने मार्क्स लाने हैं मिनिमम, जिससे कि मेरे को कम से कम सीट मिल जाए। ओके, मेरे को सीट मिल जाए कम से कम। ओके, जोसा सी एस ए बी में एटलीस्ट Minimum Marks बता दो कि जेईई मेन में इतने तो लाना ही पड़ेगा, अगर इतने से कम लाया तो मेरी तो मेहनत बेकार है। उसके हिसाब से जिस प्रकार से मेरे मॉक टेस्ट में मार्क्स आ रहे हैं तो मॉक टेस्ट के बेसिस पे ही मेरे जेईई मेन में मार्क्स आएंगे। मेरे को कहाँ से क्या कितनी ज़्यादा और पुशअप करने की ज़रूरत है, क्या पढ़ने की ज़रूरत है, तो इस बारे में कुछ बता दीजिए कि मेरे को एटलीस्ट जो है कितना पढ़ना पड़ेगा। तो यार इसके लिए मैंने जो है ये लिख रखा है इसके रिगार्डिंग। ओके, सो यार मिनिमम अगर आप अगर जनरल कैटेगरी से हो तो आप ट्राई करो मिनिमम एटलीस्ट आपके अगर 150 अगर नंबर आ रहे हैं, मिनिमम बात कर रहा हूँ मैं जनरल कैटेगरी वाले बच्चों के लिए, कम से कम अगर आप 150 मार्क्स अगर ले आते हो तो कम से कम आपको ऐसे मान लो कि आप सेफ हो, आपको एक सीट मिल जाएगी, ठीक है, सीएससी नहीं मिलेगी, ठीक है, कम से कम आपको सीट मिल जाएगी, इसकी गारंटी है, ठीक है, 150 मार्क्स पे। ओके गाइस, एंड अब हम आगे बढ़ते हैं यार, रैंक वर्सेस परसेंटाइल भी डिसाइड कर लेते हैं कि किस रैंक किस पोजीशन पे आ, कितने मार्क्स कैसे कुछ आएगा। सो यार ऐसा मतलब वैसा बिल्कुल नहीं है कि किसके अगर अगर आपके और आपके दोस्त के अगर एक नंबर का भी अगर फ़र्क आ रहा है, ठीक है, एक नंबर का भी, तो भी रैंक और परसेंटाइल मतलब उथल पुथल हो जाएगी। आप सोचोगे यार एक नंबर में इतना रैंक आगे चला गया, ये पॉसिबल है गाइस, ठीक है। जेई के अंदर ऐसा ही होता है बिल्कुल, स्पेशली जेईई मेन में, एडवांस में तो थोड़ा सा कम हो जाता है लेकिन जेईई मेन में बहुत होता है। जैसे कि आपके दोस्त के अगर 30 नंबर ज़्यादा है या फिर 50 नंबर ज़्यादा है और आपके 50 नंबर कम है तो एटलीस्ट जो है मतलब बहुत ज़्यादा 30 से 40 हज़ार या फिर कभी कभी तो 60-70 हज़ार रैंक में डिफरेंस आ जाता है, ठीक है। और उसको जो है आपको जो है कहीं से कहीं भी ले जाता है वो, ठीक है, तिरछी से फलाना फलाना पुर ले जाता है वो, ठीक है, इतना ज़्यादा डिफरेंस होता है उसके अंदर। ओके, सो यार जनरल कैटेगरी वाले बच्चों के लिए हम देखते हैं अभी क्या कितनी रे, वैसे रैंक परसेंट परसेंटाइल रहने वाली है। सो यार जो बच्चे एटलीस्ट जो है जनरल कैटेगरी वाले से बिलोंग करते हैं, ओके, then second हमारे पास है ई डब्ल्यू एस और O B C, then third है हमारे पास एस सी एस टी वाले बच्चे। ओके, सो जो है इनको जो है इन बच्चों को एटलीस्ट जो है टॉप अगर एटलीस्ट 98 99 ये सारा अगर स्कोर करना है तो आप लोगों को बता दूं कि जिन बच्चों को टॉप कैटेगरी में आना है, टॉप फाइव परसेंट या फिर टॉप दो परसेंट यानी कि नाइन्टी नाइन प्लस अगर स्कोर करना है तो यार आपको जो है दो सौ या फिर दो सौ दस या फिर दो सौ बीस स्कोर करना पड़ेगा आपको। एटलीस्ट आप मान के चलो कि कम से कम दो सौ पाँच, दो सौ दस मार्क्स यार हमेशा आप मैक्सिमम की सोचा करो। मिनिमम अगर आप सोचते हैं दिस इज़ रियली रॉन्ग, कम से कम आप सोचना तो शुरू करो अभी से कि मेरे को जो है एटलीस्ट दो सौ दस तो किसी भी हाल में लेके ही आना है, ठीक है, किसी भी हाल में लेके आना है मेरे को दो सौ दस। अगर आप ऐसा सोचोगे तो कम से कम दो सौ तो ले ही आओगे। ओके, सो जो है जिन बच्चों को अगर टॉप में आना है, टॉप फाइव परसेंट, टॉप दो परसेंट लोगों के अंदर जिनको अगर नाइन्टी नाइन पॉइंट कुछ अगर परसेंटाइल अगर स्कोर करना है तो आप जो है टारगेट कर सकते हो दो सौ, दो सौ पाँच से लेके दो सौ पंद्रह बीस तक, जिससे अगर आप इतना ले आते हो तो आप top ninety nine point plus plus percentile आप ले आते हो और आप जो है टॉप की ट्रिपल I T N I T के अंदर ले सकते हो। ओके, और आप जेई एडवांस के लिए तो एलिजिबल हो ही। ओके, देन हम आगे बात करते हैं जिन बच्चों को एटलीस्ट जो है 97, 98 परसेंटाइल अगर स्कोर करना है तो यार आप जो है एटलीस्ट एक सौ पचहत्तर से एक सौ अस्सी प्लस स्कोर कर लो तो आप एटलीस्ट 97 परसेंटाइल पे आ जाओगे। अभी जो मैंने आपको बताया था 150 प्लस आपको स्कोर करना है, वो मैंने बताया था एस सी एस टी वाले बच्चों के लिए, ठीक है। सॉरी, आप ऐसा जनरल कैटेगरी वाले बच्चे ना मानिए कि भैया मैं तो डेढ़ सौ ले आता हूँ, मेरा हो जाएगा, डेढ़ सौ ले आता हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। वो जो है आप वो भी जो एस सी एस टी वाले बच्चे टारगेट कर सकते हो। ओके, देन अगर एस सी एस टी वाले बच्चों को एटलीस्ट 97 परसेंटाइल चाहिए तो यार तुम्हारा तो एटलीस्ट एक सौ चौरानवे, एक सौ पचानवे मार्क्स के अंदर आसानी से हो जाएगा। ओके, देन जो है यार एटलीस्ट आपको जो ट्राई करना है वो कम से कम जो है नाइन्टी फाइव परसेंटाइल तो मिनिमम आपके होने ही चाहिए, जिससे कि आपको जो है मैकेनिकल वगैरह मिल जाएगा। जैसे कि अमन I T Allahabad में आपको 96 परसेंटाइल पे मिल जाता है आसानी से। ओके, मैकेनिकल वगैरह, ठीक है। सी एस सी तो बहुत मुश्किल है भाई, ठीक है। सी एस सी के तो आप मतलब बहुत अच्छा स्कोर करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा स्कोर करना पड़ेगा। कमोन, तपा दो, तपा दो अपने आप को, अपने आप को तपा दो। दो महीने तक मोबाइल डिस्ट्रैक्शन सब कुछ ख़त्म, एकदम ब्लास्ट, ठीक है। और जब डीजे बजना चाहिए, जब रिजल्ट आए ना, तब तब ऐसा लगना चाहिए कि वाह बच्चे ने पढ़ाई की है, ठीक है। तपा दो अपने आप को, कमोन क्या कमोन तपा दो, ठीक है। एक ट्रेडमार्क लगना चाहिए I I T N, hashtag I I T N. भाई जब अगर आई I T N बन जाओगे ना, ठीक है, तीन चार महीने की मेहनत है, ठीक है ना। जो लोग तुम्हारे आस पड़ोसी भी है ना, वो भी अपने बच्चों को लेके आएंगे। जो बच्चे अगर फिफ्थ क्लास में भी पढ़ रहा है ना, उसके बारे में भी उसके आंटियाँ तुमसे पूछने लगे कि इसको भी कुछ गाइड कर दो, इसको भी क्या कुछ करना है, ठीक है। ऐसा कुछ पोटेंशियल हो तुम्हारे पास, ठीक है। लोग जब तुम जाओ ना कहीं भी तो सामने से नमस्कार करने लगे, हाय हेलो बोलने लगे, ठीक है। वो अगर तुमको बनना है, ठीक है, एकदम मेरी तरह सूट बूट एकदम ब्लेजर लगा के जाना है, एकदम बैठ के बुलेट गाड़ी लेके, तो उसके लिए तो तुम्हें मेहनत करनी पड़ेगी, खुद को तपाना पड़ेगा, ठीक है। झोंक दो अपने आप को, तपा दो, ठीक है, एकदम ब्लास्ट, एकदम सब कुछ खत्म, देखो ही मत, आपको पता लगना ही नहीं चाहिए कि रात होगी कि दिन हो गई, ठीक है। अगर आपका ऐसा अगर मोमेंट आ रहा है तो, तो मतलब तुमको कोई रोक नहीं सकता, ठीक है। और अगर तुम मज़े कर रहे हो, फिल्में देख रहे हो, दोस्तों के साथ घूम रहे हो, दोस्त बना रहे हो, गर्लफ्रेंड बना रहे हो, तो भाई बर्बाद हो चुके हो, ठीक है, कुछ नहीं होने वाला ऐसा अगर तुम कुछ कर रहे हो तो, ठीक है। मैं तो आपसे यही रिक्वेस्ट कर सकता हूँ कि आप तपा दो अपने आप को, ठीक है। जब भी रिजल्ट आए ना जेईई मेन का, तो एटलीस्ट तुम्हें जो अपना रूम बंद करके बैठना ना पड़े, किसी के सामने आके झुकानी ना पड़े, ठीक है। तो उस मोमेंट को अगर लाना है तो अपने आप को तपा दो। जेईई मेन के लिए हलवा जो चैप्टर्स है उसका ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में और आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है, हलवा चैप्टर्स का video JEE main. Thank you so much, bye bye, take care. छोटों को प्यार दीजिए, बड़ों का सम्मान कीजिए। धन्यवाद।